दोस्तों, जैसे कि पहले के वीडियो में हमने बात की थी कि मैं डेली आपको नेरो रेंज के ऐसे स्टॉक ही बताऊंगा जिसमें वो ब्रेकआउट होने वाला होता है। तो दोस्तों, तीन स्टॉक है, जिसमें पहला जिसमें पहला स्टॉक है मैक्स फाइनेंस सर्विस लिमिटेड। दोस्तों, ये एक नेरो रेंज में ट्रेड कर रहा है लगभग दस दिनों से, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। अब हमें इसमें ट्रेड कैसे लेना है, तो दोस्तों देखिए, मैंने पहले भी अगले वीडियो में भी आपको बताया हुआ है, अपने को ये जितने रोज़ ये नेरो रेंज में ट्रेड कर रहा है वो कैंडल काउंट करनी है। जैसे मान लीजिए ये दस रोज़ से ट्रेड कर रहा है तो अब इनको काउंट कर लीजिए। अब उसके बाद उसके बाद आप एनएसई की साइट पे चले जाइए और आल रिपोर्ट में जाके ये भाव भाव कॉपी देखिए इसकी। मैं एक बार बता देता हूँ आपको। सिक्योरिटी वाइज वॉल्यूम एंड यहाँ भाव कॉपी में मिल जाएगा और यहाँ पे भी। यहाँ पे जब आप जाएंगे तो टोटल ट्रेडेड क्वांटिटी देखिए इसकी, जैसे कि ये अपन दस रोज़ से मतलब दो सप्ताह से एक नेरो रेंज में ट्रेड कर रहा है। ये यहाँ से दोस्तों, अब आप इनको टोटल को काउंट कर लीजिए और इनका एवरेज प्राइस निकाल लीजिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे निकाला हुआ है ये। अब जब तक दोस्तों, अब ट्रेड कब लेना है इसमें, अब ये ब्रेकआउट कब देगा, तो दोस्तों ये मान लो लीजिए ये जो इसकी रेंज है इसके ऊपर ग्रीन कैंडल बनेगी या इसके नीचे, और जब तक कि लाइव मार्केट में, लाइव मार्केट में कहाँ पे देखना है ये बता देता हूँ मैं। जैसे कि ये CIPLA का देख लीजिए या MFSL का। अब जैसे कि यहाँ पे आप ये वॉल्यूम में जाइए, यहाँ पे आपको ट्रेड होते हुए दिखेंगे। जब तक कि यहाँ पे सोलह सत्रह लाख, सो, साढ़े सोलह लाख से सत्रह लाख वॉल्यूम जब तक ट्रेड नहीं करेंगे स्टॉक, जब तक हमें इसमें एंट्री नहीं लेनी है। एंट्री तभी लेंगे हम जब वहाँ पे साढ़े सोलह सत्रह लाख शेयर जो है जब तक ट्रेड उसके ऊपर जब ट्रेड करने लग जाएंगे और इधर कैंडल बाहर रेड या ग्रीन ब्रेकडाउन देगा तो रेड बनेगी, ऊपर जाएगा तो एक ग्रीन कैंडल। जैसे ये होगा तो आप मान लीजिए कि एक परफेक्ट ट्रेड ब्रेकआउट देगा तो ग्रीन कैंडल बनेगी और ब्रेकडाउन देगा तो रेड कैंडल। मान लीजिए कि सत्रह लाख ये एवरेज निकालना आपको बता दिया है, आपको पता चल जाएगा यहाँ पे कि यार ग्रीन कैंडल बन रही है, आप रेड जो इस रेंज के से बाहर जैसे जाएगा, जब आप एंट्री लोगे तो एक परफेक्ट ट्रेड रहेगा। इसमें क्या है कि आपको नुकसान न के बराबर होगा और आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में, जैसे मैंने आपको बताया है कि आप तीस से चालीस हज़ार रुपये पहले कमाना सीख जाइए मंथली, उसी के बाद अपन आगे की चर्चा करेंगे। क्योंकि बड़े ट्रेड लेने के लिए कम से कम आपको रेगुलरली कम से इतना आना चाहिए कि हम तीस चालीस पचास हज़ार रुपये आसानी से निकाल सकें। उसी के बाद आप बड़े ट्रेड लीजिए। अब जब तक ये नहीं सीखोगे कोई मतलब नहीं है आप, इसलिए क्या है पहले ये सीखिए। अब जैसे कि तो सिंपल है, कोई ज़्यादा अब इंडिकेटर का उपयोग कब, वैसे इंडिकेटर के साथ अगर अकेले इंडिकेटर से आप पता लगाओगे कुछ भी पता नहीं लगेगा कि इधर break fake out fake breakout में क्या है, आपका सारा पैसा चला जाएगा। और ऐसे डेटा पॉइंट के साथ अगर आप ट्रेड लोगे और इंडिकेटर को मिला के तो बहुत गजब का रिजल्ट मिलेगा आपको, नुकसान न के बराबर होगा। अब इसमें बहुत बार क्या होता है पता है कि पूरी आ, आ, मतलब पूरी प्राइस कैप्चर करने का भी मौका मिलता है, तो वो कब मिलता है? ऐसा नहीं है कि आपको हर बार, वो तब जब मान लीजिए कि इसका लोअर बैंड है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, लाइन है, इसके यहाँ पे मान लीजिए कोई कैंडल ओपन हुई है, ये कितने पे है, तीन सौ सैंतीस रुपये पे। अब अब तीन सौ सैंतीस पे मान लीजिए कि ये ओपन हुआ है और इसका ब्रेक जहाँ पे ओपन हुआ है वही लो है अगर उसका, तो आप इसमें एंट्री ले सकते हैं। बहुत बार क्या होता है कि अपन कंफ्यूजन में रहते हैं यार कि यहाँ पे चलो ओपन हो जाता तो हम कहाँ पे ट्रेड लें, जबकि पूरी मूवमेंट तभी कैप्चर होती है। नियम के अनुसार चलोगे आप तो बिल्कुल आपको आपको पता होना चाहिए कौन सी कैंडल कैसे बनी और कहाँ पे बनी है, उसी के अनुसार आप पूरी मूवमेंट कैप्चर कर सकते हो। और नहीं तो मान लीजिए कि अब बीच में ही ओपन हुई कहाँ पे, तो अ, मैं कैसे ट्रेड लूँगा ये बता देता हूँ। अब मान लीजिए बीच में ओपन हुई है तो मैं जब तक इंतज़ार करूँगा कि सत्रह लाख शेयर जब तक ट्रेड नहीं करेंगे, या तो बाहर इधर नहीं जाएंगे, ये ऊपर की तरफ कैंडल नहीं बनेगी तब तक मैं ट्रेड नहीं लूँगा। और उधर सत्रह लाख स्टॉक चाहिए मेरे को वॉल्यूम में, वॉल्यूम में सत्रह लाख ट्रेड चाहिए मुझे और ग्रीन कैंडल चाहिए तब ट्रेड लूँगा मैं, या फिर ब्रेकडाउन में सत्रह लाख शेयर होंगे और जब ये नीचे मूवमेंट चालू करेगा तब जाके, जब तक मैं इसको वॉच करूँगा। इसी तरीके से आप ट्रेड ले सकते हैं। दूसरी बात जैसे कि इंडिकेटर है, अब ये क्या है आर एस आई, अब इसको देखिए आप, इसको ऐसे कुछ भी नहीं पता चल रहा है, लेकिन आप इसको ध्यान से देखोगे तो ये एक पचास, लगभग पचास इक्यावन पॉइंट पे एक सपोर्ट ले रहा है हर बार। आप अगर ध्यान से देखोगे, मैं इस पर हॉरिजॉन्टल लाइन लगा देता हूँ, ज़्यादा क्लियर हो जाएगा।
ये देखिए अब आपको पता चलेगा ये इस पे सपोर्ट सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। अब इसमें मान लीजिए कि ये ब्रेकडाउन देगा और ये भी इसको तोड़ के नीचे आ जाएगा, तो आप और उधर सत्रह लाख ट्रेड है, तो आप क्या है एम आई एस में भी अगर मार्जिन लेके भी काम करोगे ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि हमारा मकसद क्या है कि ज़्यादा नहीं चालीस पचास हज़ार रुपये हमें मंथली के चाहिए, तीस चालीस पचास हज़ार रुपये, क्यों आप तभी सीखोगे आगे, क्योंकि शेयर मार्केट में क्या पूरा समय चाहिए आपको, और पूरा समय तभी दोगे जब आपके पास कुछ इनकम होगी। और मैंने पहले ही बताया, मैं इतना आपको ज़रूर डेली बताऊंगा जिससे आप चालीस पचास हज़ार रुपये आसानी से कमा पाओगे। पर उसके लिए क्या है आपको थोड़ा समय भी, अब जैसे आज तीन स्टॉक है, एक तो ये है मैक्स, दूसरा आ गया CIPLA, ये दो रोज़ से ही नेरो रेंज में बन रहा है। अब ये क्या है, इसके एक सपोर्ट के पास में भी है, ये यहाँ पे आप देख रहे होंगे इसने गैप अप ओपनिंग दी थी पाँच सौ चौंसठ के पास, तो हो सकता है ये नीचे ट्रेड करें, पर दो रोज़ की मैंने काउंट कर ली है, वही आपको पहले ही बताया हुआ है, एन एस साइड में जाके कर लीजिए, टोटल ट्रेडेड क्वांटिटी का एवरेज निकाल लीजिए। जैसे ये SUNTV है, CIPLA, ये दो रोज़ से, अब ये मेरे पास तीन है, तीनों में कोई डेली ब्रेकआउट नहीं होगा, किसी एक में होता रहेगा। मैं डेली दूंगा तो आपके पास क्या लिस्ट बन जाएगी। आप बस जब इंट्राडे में आपको क्या है कि हाईली वोलेटाइल और दूसरा नेरो रेंज के स्टॉक पकड़ने पड़ेंगे, तभी आप परफेक्ट ट्रेड लेंगे, वरना तो क्या है नुकसान में बैठे रहेंगे आप, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। अगर ये इंडिकेटर में इंडिकेटर के चक्कर में रहोगे तो ये मानो कि आप डेली मतलब कि इंडिकेटर का उपयोग, मतलब इंडिकेटर को डाटा के साथ कंपेयर कंपेयर करके चलो, उनसे कंपैरिजन करके चलोगे तो अच्छा खासा मुनाफा रहेगा। और ऐसे अगर आप ट्रेड लोगे तो कोई मतलब नहीं है, नुकसान के अलावा आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। एक CIPLA आ गया, दूसरा मैक्स फाइनेंस सर्विस है, तीसरा है SUNTV. SUNTV भी दो रोज़ से नेरो रेंज में, SUNTV भी क्या नेरो रेंज में ट्रेड कर रहा है। जैसे कि मैं डेली यहाँ पे क्या मेरी एक्सेल सीट बनी हुई है, तो इसमें क्या है स्टॉक ऑन में टोटल ट्रेडेड क्वांटिटी नोट करता रहता हूँ, वो एवरेज निकाल लेता हूँ। चलो ये दस रोज़ से कर रहा है, डेली का एवरेज निकालता हूँ। जैसे दो रोज़ का है, दो रोज़ का निकाल लूँगा, तीन तीन रोज़ से कैंडल बन रही है, तीन रोज़ का निकाल के नहीं इंतज़ार करूँगा कि जब तक उससे बाहर जाके वो ट्रेड स्टार्ट नहीं करे, जब तक ट्रेड ही नहीं लेना है। ट्रेड नहीं लोगे वो चलेगा, क्योंकि अपने पास से पैसे नहीं जा रहे हैं। अपने को मार्केट से कुछ ले के निकलना है, ना कि दे के, क्योंकि इंट्राडे में क्या एल्गोरिज्म चलता है, तो वहाँ पे क्या है कि एल्गोरिज्म को जब तक आप बीट नहीं करोगे कुछ भी नहीं होगा। इंडिकेटर वेंडिकेटर के चक्कर में वहाँ पे इंडिकेटर नहीं चलता है एल्गोरिज्म में, वहाँ पे डेटा चलता है।
वो मैं बाद में बताऊंगा कैसे क्या। मैंने अगले वाले वीडियो एक बार आप ज़रूर देखना अगर नहीं देखा हो तो। उसमें क्या बहुत सी चीज़ें मैंने बात, उसमें ऐसा कुछ खास नहीं बताया, पर जो बातें बताई वो बहुत अच्छी है। और उसमें क्या थोड़ी क्लियर आवाज़ नहीं है, क्योंकि अभी क्या मार्केट भी बंद है और कोई डिलीवर भी नहीं कर रहा है माइक वगैरह, तो मैंने ऐसे ही मतलब कर दिया, डाल दिया था वीडियो। पर आप उसको देखना, वीडियो यूट्यूब पे बहुत अच्छे अच्छे वीडियो है, चाहे जितना ख़राब हो आप उसको देखना, उसमें से जो अच्छी बात लगे वो पॉइंट नोट करते जाओ। अगर आपको स्टॉक मार्केट में कमाना है तो आप क्या है कि डेली पॉइंट नोट करते जाओ। अगर लंबे समय के लिए फ्यूचर इसी में बनाना है तब, ने अगर नहीं तो आपको दस बीस पचास हज़ार रुपये महीना कमाना है तो इसके अलावा आप दूसरी टेक्निक यूज़ मत करो, कोई मतलब ही नहीं है क्या। ये परफेक्ट है, आपको हमेशा कमा के ही देगा ये, क्योंकि ब्रेकआउट चाहे फेक ब्रेकआउट हो, फेक फेक ब्रेकआउट में क्वांटिटी का मतलब शेयर का उपयोग ही नहीं किया जाता है। अगर फेक ब्रेकआउट है तो उसमें वॉल्यूम का उपयोग ही नहीं होता है। वॉल्यूम का उपयोग तभी होता है जब रियल ब्रेकआउट हो। अब अपने पता चल गया कि यार एक नेरो रेंज में है तो ये तो पक्का है कि आज नहीं तो कल इसमें ब्रेकआउट तो होगा ही होगा। तो अब हमें ट्रेड के लिए सिर्फ इंतज़ार करना है। इसमें क्या पेशेंस चाहिए अपने को इस शेयर मार्केट में। और आप फ्यूचर बनाना चाहते हो तो पहले कम से कम चालीस पचास हज़ार रुपये महीना, और एक आधे महीने नहीं, चार पाँच महीने कंटिन्यू आपको कमाना पड़ेगा, तब जाके आप सीखोगे। तो दोस्तों ये आज के लिए तीन वीडियो थे। अगर आपने अगला वीडियो नहीं देखा हो तो वो आप ज़रूर देखना। अगर इसी तरीके से सिंपल तरीके से आपको स्टॉक मार्केट सीखना है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन और लाइक बटन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।